हाय गाइस, तो यार अगर तुम ये सोचते हो कि तुम्हारे अंदर बहुत सारे नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, तो मैं तुम्हें सबसे पहले ये चीज़ बता दूँ कि मैं अपने लाइफ में अपने आप को हमेशा यही बताता हूँ कि मुझे हमेशा पॉजिटिव रहना है एंड यही चीज़ तुम्हें भी करनी चाहिए। तुमने लाइफ में ये लाइन ज़रूर सुनी होगी कि लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, एंड ये चीज़ सबसे ज़्यादा रिलेवेंट हमारे थॉट्स और फीलिंग से है। अगर तुम डिस्पेयर में हो और तुम्हें एंग्जाइटी आई जा रही है और तुम अपने आप को रोक नहीं पा रहे हो नेगेटिव थॉट से, तो कुछ इनएविटेबल तो ज़रूर होगा। तुम्हारे अंदर जो एनर्जी है वो उन्हीं चीज़ों को अट्रैक्ट करेगी जिसके पीछे तुम कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली भागोगे। चलो एग्जाम्पल के लिए मैग्नेटिज्म ले लेते हैं। तुम मैग्नेटिज्म को क्रिएट नहीं कर सकते हो, वो हमेशा से एग्जिस्ट करती आ रही है। अगर तुम्हें कोई मैग्नेट बनाना है तो तुम्हें लॉ ऑफ मैग्नेटिज्म को ही फॉलो करना पड़ेगा उसे बनाने के लिए। और यही same cheese law of energy, law of positivity and law of attraction में फॉलो होती है। ये लॉज हमारे एग्जिस्टेंस से पहले ही हैं और ये हर जगह हैं। तुम्हें इन्हीं लॉज को फॉलो करना पड़ेगा अगर तुम्हें कोई डिज़ायर्ड आउटकम चाहिए, जिससे तुम अपनी खुद की ज़िंदगी में एक पॉजिटिव मैग्नेट क्रिएट कर पाओ। अगर तुम्हें स्पिरिचुअली ही नहीं पता होगा कि तुम्हें क्या करना है तो तुम्हारा हमेशा वही आउटकम आएगा जो तुम बिल्कुल पसंद नहीं करोगे, और तुम हमेशा अपने आप से यही पूछोगे कि हमेशा मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, सिर्फ मैं ही क्यों दुखी हूँ इतना इस ज़िंदगी में, बाकी सबकी लाइफ तो बहुत अच्छी चल रही है। देखो ना, लाइफ की कोई भी सिचुएशन में पॉजिटिव रहने का कोई साइड इफ़ेक्ट तो है नहीं। इनफैक्ट इससे बेटर सॉल्यूशन तुम्हें कहीं मिलेगा ही नहीं। अच्छा चलो खुद से पूछो कि तुम क्या एक्सपीरियंस करना चाहते हो, और ये भी पूछना कि तुम क्या फील करना चाहते हो। इसको बैठ के आराम से सोचना, और जब तुम्हें इसका आंसर पता चल जाए तो फिर आना नेक्स्ट पार्ट में। ये पार्ट सिंपल तो ज़रूर है पर इजी नहीं है। तुम्हें इस स्टेप के लिए तुम्हारे अंदर एक स्ट्रॉन्ग विल पावर होनी चाहिए और तुम्हारे इमेजिनेशन में खुद के लिए बहुत ज़्यादा ट्रस्ट होना चाहिए। जैसे ना होता है ना कि जब तुम्हारे पास भी कोई फूल हो भी ना, फिर भी तुम उसकी स्मेल को इमेजिन कर सकते हो, वैसे ही तुम अपनी फीलिंग को भी इमेजिन करके इनकलकेट कर सकते हो अपनी लाइफ में। यार अपने आप को कभी एक चांस तो दे के देखो कि तुम्हें किस सिचुएशन में कैसे और क्या फील करना है। जिस भी पैशन या जिस भी चीज़ को तुम फॉलो कर रहे हो, सबसे पहले तो एक अजम्पशन बना लो कि तुम्हें वो चीज़ मिल गई है या वो चीज़ तुम बन चुके हो। उस टाइम पीरियड में ना ये मत सोचना कि तुम इस सिचुएशन में अभी कहाँ फंसे हुए हो, बट ये ज़रूर सोचना कि तुम्हें जाना कहाँ पर है फाइनली। फॉर एग्जाम्पल, तुम बहुत गरीब हो और तुम उस चीज़ को लेके हमेशा रोते ही रहते हो, तो फिर वो अमीरी जो वो रिचनेस है वो तुम्हारी लाइफ में कभी एंटर ही नहीं हो पाएगी, क्योंकि तुम खुद से उसको अपनी लाइफ से ब्लॉक करते हो। और इसका ओवरऑल रीज़न ही है नेगेटिविटी। इसलिए यार हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए और तुम्हें हमेशा ही अपने ऊपर बिलीव रखना चाहिए कि तुम्हारे जो भी गोल्स हैं वो रियलिटी में हैं एंड तुम खुद से उसको फॉलो कर सकते हो और उसको परस्यू ज़रूर करोगे। तुम्हारा जो सक्सेसफुल पार्ट है वो हमेशा से एग्जिस्ट करता आ रहा है, पर तुम एक्चुअली इतने अंधे हो रखे हो कि तुम उसको नज़रअंदाज कर देते हो। यार तुम सबसे पहले अपने घरों से बाहर निकलो और अपनी ज़िंदगी को देखो, पहले उसको ऑब्जर्व करो, उसके बाद अपने गोल के टुवर्ड्स स्ट्राइव करो।
सब कुछ मिल सकता है यार तुम्हें तुम्हारी लाइफ में, पर तुम ट्राई नहीं कर रहे हो। सब कुछ डिपेंड करता है तुम्हारी लाइफ के कॉन्सेप्ट पे, जिससे तुम अपनी लाइफ को ड्राइव करते हो। ऑनेस्टली बताऊं यार तो ये पूरा एक माइंडसेट है और तुम एक स्नैप पे अपनी लाइफ चेंज कर सकते हो। उसका रीज़न भी यही है कि तुम्हें डर है, तुम इनसिक्योर हो रहे हो कि तुम हार जाओगे और तुम उन चीज़ों के लिए बायस हो रहे हो जिसमें तुम्हें खुद भी पता नहीं है कि आगे रिजल्ट क्या आने वाला है। चलो ठीक है, तुम्हें अजम्पशन की दुनिया में जीना है, ठीक है यार, कोई मना नहीं कर रहा। अब अजम्पशन ही करना है तो यार पॉजिटिव कर लो, नेगेटिव क्यों कर रहे हो? अगर तुम पॉजिटिव थॉट्स और ड्रीम्स को फॉलो करोगे तो मैं ये प्रॉमिस करता हूँ यार कि ये podcast क्या, तुम्हें लाइफ में कोई podcast सुनने की बाद में ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तुम अपनी लाइफ को ड्राइव कर रहे हो यार। मैं भी यहाँ तुम्हें बैठ के ज्ञान नहीं दूंगा कि तुम ऐसे जियो यार, सबका अपना तरीका होता है। मैं बस तुम्हें एक डायरेक्शन दिखा सकता हूँ कि यार इस चीज़ को अगर कर रहा है तो पॉजिटिव वे में कर, नेगेटिव जा ही क्यों रहा है, सोचने की ज़रूरत ही नहीं है भाई और बहन। अपने अंदर से उस पार्ट को ही रिमूव कर दो यार जो तुम्हें डराते रहते हैं और तुमसे हमेशा ये कहते रहते हैं कि तू नहीं कर सकता और तू फेल हो जाएगा इस टास्क में। उस पोर्शन को यार हटा ही दो बिल्कुल। ऐसे थॉट्स को अपने दिमाग में बिल्कुल घुसने मत दो। और जब भी ये फीलिंग वापस आने लगे तो यार उसी टाइम कॉन्शियसली अपने माइंड को अवेयर करवाओ कि भाई नहीं, अब नहीं, अब नहीं सोचूंगा मैं इस बारे में, मुझे पॉजिटिविटी से जीना है, मैं अपने गोल्स को ज़रूर अचीव करूंगा एंड मैं कुछ करके दिखाऊंगा लाइफ में। एक बार तुम खुद के लिए पॉजिटिवली डिटरमिन्ड हो गए ना तो तुम्हें लाइफ में कोई नहीं रोक सकता। बट यार ये चीज़ हमेशा अपनी लाइफ में याद रखना कि तुम्हें हर टाइम सक्सेस नहीं मिलेगी, तुम्हें फेलियर्स भी मिलेंगे और ये फेलियर्स तुम्हारी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही फेलियर्स तुम्हें एक स्टेप क्लोजर पहुंचाएंगे अपने गोल की टुवर्ड्स। यार अपनी जो लाइफ है ना वो पहले ही बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल ड्रामा से भरी हुई है, तो यार जो स्ट्रेस हमें पता है हम इग्नोर कर सकते हैं उसको हटाओ यार, सोचने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जो भी चीज़ें तुम्हें लाइफ में आगे बढ़ाएंगी उन्हीं अजम्पशंस में अपनी एनर्जी इन्वेस्ट करो और उनको खुद से मोल्ड करो। तो यार लाइफ में तुम्हें आगे कभी भी फिर से नेगेटिव फीलिंग वापस आने लगे तो सबसे पहले कंसंट्रेट करना अपने पॉजिटिव आउटकम में, और इतना ज़्यादा कंसंट्रेट करना कि तुम वो आउटकम खुद ही बन जाओ। अगर तुम्हारी लाइफ में कोई हर्डल भी है और वो तुम्हारे सक्सेस के बीच में आ रहा है तो यार उस हर्डल पे इतना ज़्यादा कंसंट्रेट मत करो, बल्कि इस चीज़ में ज़्यादा कंसंट्रेट करो कि जो हर्डल है वो तुम्हारे सक्सेस के पाथ के बीच में आ रहा है। तो यार वो हर्डल ऑटोमेटिकली कुछ टाइम बाद अपने आप गायब हो जाएगा, क्योंकि वो तुम्हारे सक्सेस के पाथ के बीच में अलाइंड नहीं है। वो तुम्हारे पाथ में है पर वो एकदम उस सक्सेस के बीच में अलाइंड नहीं है, वो अपने आप ही चला जाएगा। तुम लाइफ में जैसे भी हो, तुम अपने ऊपर काम करो, तुम किसी और को देख के उसकी तरह बनने की कोशिश बिल्कुल मत करना, वो बिल्कुल लॉन्ग टर्म में वर्क नहीं करेगा। इनफैक्ट तुम उसी परस्यूट में धीरे धीरे गायब हो जाओगे। लाइफ को ना कॉन्फिडेंस और डिटर्मिनेशन में एक एंथुसियास्टिक स्पिरिट के साथ जियो यार, लाइफ बहुत अच्छी है। अपना पर्सपेक्टिव चेंज करो, पॉजिटिव एनर्जी को बिल्कुल इग्नोर मत करो और उसे अपने लिए यूज़ करो। Thank you so much for listening guys. This was Akash and I am signing out. Peace.